कि जिनके पास डेट ऑफ बर्थ नहीं होती, ठीक है, तो हाथ तो सबके पास होते हैं, तो आप कहेंगे फिर तो हस्त हस्तरेखा वाले के पास जाना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। lal kitab जो है एक सामुद्रिक विद्या भी है। कैसे कि आपका ये जो हाथ है इसके अंदर चिन्ह होते हैं, ठीक है, चिन्ह होते हैं वो कैसे हैं मैं थोड़े से दिखाना चाहूँगा।
ठीक है।
अगर आपके पास से मेरे को पेन मिल जाए तो मैं कुछ चिन्ह आपको दिखाऊं। सभी लोग अपने हाथ में देख सकते हैं, है ना, राइट में लेफ्ट में किसी में भी, दोनों में देख सकते हैं।
राइट में देखना।
ये मैंने निशान बनाया, नज़र आ रहा आपको?
हाँ, लाइन।
छोटा सा इस एरिया में देखना, एरिया पे मैं मार्क कर रहा हूँ। ये जो मैंने एरिया मार्क किया है इस एरिया में इस तरह का निशान मिलेगा आपको,
अच्छा, इस एरिया में क्रिस क्रॉस निशान।
इस तरह का निशान हो। हाँ जी, ये जो निशान है ये राहु का निशान है,
अच्छा,
ये राहु का निशान है।
देखना है क्या? या इसमें देख लो, राइट है ये।
ये देखो, ये देखो यहाँ पे ध्यान से देखा, ये राहु का निशान है,
हम्म, दिखाना एरिया कौन सा था?
यही यही एरिया है।
जो ट्रायंगल बनाया हुआ है आपने, ट्रायंगल।
हाँ, ये ट्रायंगल बनाया, मैंने एरिया दिखाया। बहुत सारे लोगों के यही होता है, बहुत सारे लोगों के बदल भी सकता है। इसका मतलब ये है कि राहु ये अपने खुद के घर में बैठा है, कहीं पर तीसरे हाउस में, छठे हाउस में या ये बारहवें हाउस में बैठा है। इनकी कुंडली चेक कर लेना, इनका राहु तीसरे, छठे या बारहवें हाउस में होगा। तीसरे और छठे का राहु जो इंसान का होता है बहुत प्रबल या राहु होता है, और मैंने इसी वजह से कहा कि राहु इनकी किस्मत का ग्रह मुझे नजर आता है, क्योंकि आप सोशल मीडिया में अपर गए हो तो राहु आपका प्रबल है, इसलिए आप यहाँ हो। आप अपनी कुंडली में चेक करके देख लेना, ठीक है। इसी तरह से ये ट्रायंगल, इस तरह का ट्रायंगल का निशान हाथ में हो तो ये मंगल का निशान है और ये मंगल का एरिया होता है, ठीक है। ये ट्रायंगल का निशान या इस तरह का वी का निशान, ये भी मंगल का होता है, ठीक है। इसी तरह से इस तरह का निशान ढूंढने पड़ते हैं, बड़ा बारीक काम है। आपने जो बोला कि भाई आप ये बताओ कि भाई जिसकी कुंडली नहीं होगी तो उसकी कुंडली कैसे बनाओगे, मैं उस इंसान की एग्जैक्ट कुंडली बना दूंगा और एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पे उस क्लाइंट की अगर उसके पास डेट ऑफ बर्थ होगी और मैं उसके हाथ से उसकी कुंडली बना के दे दूंगा, मैच हो जाएगी, तब तो मानोगे,
बिल्कुल मानेंगे सर।
ठीक है।
सर मतलब इसमें ऐसा कॉम्बिनेशन बनेगा ही नहीं, कोई एक ग्रह मल्टीपल हाउस में आ रहा होगा उस इसी।
अब बनेगा, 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 वो भी एक ही जगह पे दोनों निशान दिखेंगे।
अच्छा।
वो बहुत, इसके लिए क्या है, तेल हाथ में लगा करके उसकी प्रॉपर फोटो देख करके और आतिशी शीशे से उसको देखना पड़ता है।
टाइम लगता है, मेहनत का काम है, पर काम करता है। मतलब ऐसा नहीं है lal kitab में उसका रास्ता नहीं है। तो ये आपको बता देगा आपका ग्रह कौन सा ग्रह किस हाउस में बैठ करके आपको किस तरह का रिजल्ट दे रहा दिखा रहा है। जैसे ये मैंने आपको बताया ये केतु का निशान है, इसी तरह सारे ग्रहों के निशान होते हैं और वो आपके हाथ में दिखेंगे। हस्तरेखा वाले कैसे देखेंगे? आपकी ये दो लाइन जा रही है तो आपके दो मैरिज के रोग हैं, ये आपकी हार्ट रेखा है, हृदय रेखा है, ये आपकी लक लाइन है। हम वो नहीं देखते, हम सिर्फ नौ तरह के चिन्ह देखेंगे और चिन्ह से उसकी कुंडली बना देंगे। ठीक है, तो ये फर्क है हस्तरेखा में और lal kitab कुंडली बनाने में। हस्तरेखा में lal kitab कैसे काम करता है,
हम्म।
सर अगर कोई आपके पास आता है और फिर वो ये कहता है कि मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता और आप मेरे हाथ को देखकर चिन्ह के अकॉर्डिंगली बना दो, फिर वो अपनी एग्जैक्ट भी आपको बता देता है आगे से कि मैं तो उससे
बिल्कुल बना दूंगा। हाँ, तो कोई मैं चाहेगा, मैं चाहेगा, यही तो खासियत है। आपको ये पढ़ना ही तो आना चाहिए। जब आपको ये पढ़ना आता है तो वो अलग हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि कुंडली जो बनी होगी जिस टाइम डेट पे और हाथ पे चिन्ह वही होंगे तो सेम हो गया।
एक दो डेट आगे पीछे भी नहीं होगी, एग्जैक्ट निकाल दोगे।
नहीं, एग्जैक्ट आएगा।
और अगर कोई आपके पास आता है क्लाइंट, जैसे आपके बारे में हमने ये भी सुना है, अच्छा
देखो उसमें डेट नहीं निकलती है, उसमें डेट नहीं निकलती है, उसमें कुंडली बन जाएगी।
कुंडली बन जाती है,
वो डेट ऑफ बर्थ अगर दे देता है चेक करने के लिए मुझे, तो वो सेम बन के आएगी।
सेम कुंडली आएगी। कोई अगर क्लाइंट जैसे आपके पास वैसे आता है तो आपके बारे में हमने ये सुना है कि आप उसके बताने से पहले ही वो समस्या बाद में बताता है, आप पहले ही बता देते हो, तो ये कैसे आप बता देते हो?
जी। <laughs> बहुत सारी चीज़ें होती है वैसे तो दीपक जी इसमें वैसे तो ये कहते हैं ना एक astrology का राज होता है, पर आज मैं फिर भी एक चीज़ बताना चाहूँगा कि lal kitab में एक चीज़ है जिसे बोलते हैं छत्तीस साला चक्र। वो भी आप उंगलियों पे कैलकुलेट कर सकते हो,
अच्छा सर, ये करने में मज़ा आएगा।
बड़ा मज़ा आएगा, थोड़ा समय लगेगा, आप लोग करना, ठीक है, सभी लोग मेरे साथ प्रैक्टिस करोगे अच्छा लगेगा, है ना।
करते हैं।
ठीक है।
कुंडली का हम इसको ले लेते हैं, ये हमारे हाथ में कितने पोर हैं? बारह, ठीक है।
बारह।
इस पोर को मैंने नंबर दिया एक, इस पोर को दिया दो, इस पोर को दिया तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। आपको दिख रहे हैं मैंने किस तरह से नंबर दिए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह।
इस वाली पे नहीं होना चाहिए था सर तीन चार ऐसे नहीं होता।
नहीं, हाँ, ऐसे नहीं होना चाहिए था, पर ये कैलकुलेशन का तरीका दिखा रहा हूँ। हर इंसान अपनी कुंडली में ये चीज़ देख सकता है, मतलब उसके पास कुंडली भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो आया किस लिए मैं ये यहाँ से बताता हूँ।
अच्छा।
आज वो राज आपको दे रहा हूँ कि किस तरह से मैं उसको बता पाता हूँ कि वो मेरे पास क्यों आया, किस लिए आया और उसका रीज़न क्या है। ठीक है, अब मैंने यहाँ पे नंबर दिए। ये नंबर क्या दिए, जिस तरह से अभी हम थोड़ी देर पहले पढ़ रहे थे मालिक ग्रह, ठीक है, पहले घर का मालिक है मंगल, दूसरे का बुध, सॉरी दूसरे का शुक्र, तीसरे का बुध, चौथे का चंद्रमा, पांचवें का सूर्य। दीपक जी को याद भी हो गया, साथ साथ बोल रहे हैं।
सोच रहा था मतलब हाँ मैं रिकॉल कर रहा था एकदम से।
ठीक है, छठे का बुध, सॉरी छठे का बुध, सातवें का शुक्र, आठवें का मंगल, नौवें का गुरु, दसवें का शनि, ग्यारहवें का शनि और बारहवें का गुरु। ठीक है, अब कुदरत ने हर इंस, हर ग्रह को तीन साल दिए जो उसके धोखे के ग्रह होते हैं।
धोखे के।
धोखे के ग्रह मतलब उस उम्र में उस ग्रह की वजह से उसको धोखा मिलेगा ही मिलेगा,
अच्छा फिक्स है।
फिक्स है। ठीक है, पहले तीन साल कोई भी बच्चा जन्मेगा, मंगल की प्रॉब्लम, मंगल क्या है हमारा लीवर और पेट, एक से तीन साल का बच्चा यही प्रॉब्लम लेके आ सकता है,
अच्छा ये फिक्स है।
फिक्स है, फिक्स है। चार पाँच छः स्किन की प्रॉब्लम लेके आएगा। सात आठ नौ पढ़ाई नहीं कर रहा जी, पढ़ने में मन नहीं लग रहा, इसकी बुद्धि नहीं काम कर रही, क्योंकि तीसरा बुध है। ठीक है, चौथा चंद्रमा, तब भी पढ़ाई चल रही होगी, चंद्रमा भी पढ़ाई का कारक है, चंचलता का भी कारक है। ये क्या उम्र हो गई? चौथा हम यहीं से लेंगे, सॉरी चौथा अब यहाँ नहीं जाएंगे, चौथा दस को ही गिनेंगे हम।
अच्छा।
ठीक है, शनि की प्रॉब्लम, इसको इस चीज़ से डर लग रहा है, इस चीज़ का फोबिया हो गया, नज़र तो नहीं लग गई, ये तो नहीं हो गया। वो कौन सी उम्र है? नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह में जुपिटर, पिता को चिंता होने लग जाती है अपने बच्चों की, बिगड़ तो नहीं रहा, पढ़ाई सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा,
जब पिता से अनबन होनी शुरू हो गई, पिता से नहीं।
पिता से अनबन होनी शुरू हो गई। ठीक है, फिर चंद्रमा, अब पिता परेशान है तो इस उम्र में आके देखना जी गर्लफ्रेंड के पास चला गया, देखना जी ये हो गया, मम्मी परेशान। ठीक है, उसके बाद फिर शुक्र, गर्लफ्रेंड, कौन सी उम्र हो गई? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, कौन सी उम्र है?
गर्लफ्रेंड बनाने की।
वही आ गया नंबर। ठीक है, उसके बाद
शादी की।
काम की, काम की,
<laughs> सर काम की तो वैसे पहले ही आ जानी चाहिए थी बीस के बाद।
काम मैं वही कह रहा हूँ आ जाती है, पर जो एक्चुअलिटी में चलता आ रहा है।
ओके।
वैसे तो बहुत सारे बच्चे जिनका जुपिटर अच्छा होता है सोलह सत्रह साल की उम्र में कमाने भी लग जाते हैं।
हम्म।
ठीक है, तो इस तरह से सारे ग्रहों का हमने मालिक ग्रह लिया, उस टाइम पे वो उस प्रॉब्लम को लेकर के आएगा।
ठीक है।
ठीक है, अब आप ये देखो, पहला चक्कर पैंतीस में खत्म, छत्तीस में खत्म हो गया।
हम्म। सर वैसे हम यहाँ तक पहुँचे थे काम से फिर आगे बढ़ते हैं सारे कम।
यहाँ पे शादी आ गई ना, सात नंबर पे शादी, आठ नंबर पे काम, फिर वही राहु, नज़र लगना, काम नहीं चल रहा, चना अचानक बंद हो गया, लड़ाई झगड़े हो गए, जमीनी विवाद हो गए, आठ नंबर, ठीक है।
अच्छा शादी हो गई।
और नौ नंबर मान सम्मान, हमारी तरक्की, ग्रोथ, ठीक है। फिर शनि, फिर आ गया, छत्तीस पूरे हो गए, छत्तीस के बाद सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस,
पेट की दिक्कत।
फिर वही मंगल की प्रॉब्लम, जमीन, मंगल जमीन भी है, जमीन की प्रॉब्लम पे आ गए। उसके बाद चालीस, इकतालीस, बयालीस, एक यहाँ पर सात नंबर था, एक यहाँ पर दो नंबर है, दो नंबर और सात नंबर शुक्र को मिला है, दो नंबर और सात नंबर शुक्र को मिला है। आप देखना ज़्यादातर डिवोर्स किस एज में होते हैं, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। हिस्ट्री उठा के देख लेना, उस टाइम पे शुक्र धोखे का ग्रह है। उसके बाद दूसरा कब योग बनता है, चालीस, इकतालीस और बयालीस, इस टाइम पर ज़्यादा डिवोर्स हो रहे होते हैं। और तीसरा योग कब होता है, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन,
उस उम्र में भी डिवोर्स हो रहे हैं।
इस उम्र में भी डिवोर्स होते हैं।
सर वैसे अट्ठाईस उनतीस में तो शादी ही नहीं हो रही है आजकल।
मैक्सिमम हो रही है सर, मैक्सिमम डिवोर्स हो रहे हैं। लव रिलेशन इस एज में
लव रिलेशन कह सकते हो आप किस एज
टूट रहे हैं, ब्रेकअप्स हो रहे हैं,
डिवोर्स भी हो रहे हैं। अगर आप प्रॉपर डाटा उठा के देखोगे, उसकी आरटीआई भी लगा के देखोगे, तो इस एज में डिवोर्स के केस भी आपको मिलेंगे।
हाँ तो वो वो वाले लोग हैं जिनकी थोड़ी पहले शादी हो जाती है।
कुछ भी लगा लो, ठीक है ना। तो इस तरह से पता लगता है कि इस टाइम पर ये इंसान इस ग्रह की प्रॉब्लम से आया, और जब वो इस ग्रह की प्रॉब्लम से आया तो उसका जब हम हल देते हैं, उसको कहते हैं भैया तेरी ये प्रॉब्लम चल रही है, उसकी कुंडली भी देख ली और उसका ग्रह भी देख लिया, क्योंकि ग्रह किस तरह से, कौन सा ग्रह किस टाइम किसको जाके मार रहा है। एक ग्रह एक टाइम में पंद्रह सौ से ज़्यादा वर्ड बोलता है
पंद्रह सौ से ज़्यादा वर्ड।
जी, मतलब कि ये प्रॉब्लम हो सकती है, ये प्रॉब्लम हो सकती है, सिग्निफिकेंस, और उसमें से एग्जैक्ट बताना ये आपका एक्सपीरियंस मैटर करता है।
मतलब उसका सिग्निफिकेंस।
तो आप एग्जैक्ट बता देते हो कि यही है पंद्रह सौ में से।
यही तभी तो तभी तो एक्यूरेसी आती है 95% टू 98%, उसी वजह से एक्यूरेसी आती है। जब हम किसी चीज़ की प्रॉब्लम को अपने आप पकड़ सकते हैं तो उसका हल भी प्रॉपर तरीके से दे सकते हैं। तो आज मैंने आपको दो एक ऐसे राज बताए हैं कि जो बिल्कुल हटके थे। एक मैंने आपको बताया किस्मत का ग्रह कैसे निकालेंगे, दूसरा हम अपनी प्रॉब्लम इस एज में कौन सा ग्रह खराब है। प्रॉब्लम तो हमें पता होती है, पर उसको ये भी पता है मेरी एज चल रही है तो मेरा ये ग्रह खराब है,
तो उसका अगर उपाय या रेमेडी करेंगे तो असर कम होगा।
असर काम करना।